नमस्कार, स्वागत है आपका Aaryaa News में। मैं हूं आपके साथ सुमन पाल। देश में जानलेवा कोरोना वायरस महामारी की रफ्तार बेकाबू हो रही है। साथ ही कोरोना के सबसे खतरनाक वेरिएंट ओमिक्रॉन के मामले भी तेजी से बढ़ते जा रहे हैं। देश में कल कोरोना वायरस के ही दो लाख अड़सठ हजार आठ सौ तैंतीस नए केस सामने आए हैं और 402 लोगों की मौत भी हो गई है। वहीं अब तक अगर कोरोना के ओमिक्रॉन वेरिएंट के 6041 मामले सामने आ चुके हैं। देश में दैनिक पॉजिटिविटी अगर रेट की बात की जाए तो वो अब तक सोलह दशमलव छियासठ प्रतिशत है और देश में अब एक्टिव मामलों की संख्या भी लगातार बढ़ती जा रही है, जो चौदह लाख सत्रह हजार आठ सौ बीस हो गई है। वहीं इस महामारी से जान गंवाने वालों की संख्या भी लगातार बढ़ रही है, जो चार लाख पचासी हजार सात सौ बावन हो चुकी है। आंकड़ों के मुताबिक कल एक लाख बाईस हजार छह सौ बाईस लोग ठीक हुए हैं और जिसके बाद अभी तक तीन करोड़ उनचास लाख सैतालीस हजार तीन सौ नब्बे लोग संक्रमण मुक्त हो चुके हैं। आपको बता दें कि राष्ट्रव्यापी टीकाकरण मुहिम के तहत ही अभी तक कोरोना वायरस रोधी टीकों की एक सौ छप्पन करोड़ से ही ज्यादा खुराक दी जा चुकी है। कल अट्ठावन लाख दो हजार नौ सौ छिहत्तर डोज दी गई है, जिसके बाद अब तक वैक्सीन की ही एक सौ छप्पन करोड़ दो लाख इक्यावन हजार एक सौ सत्रह डोज दी जा चुकी है। देश में अब तक ओमिक्रॉन वेरिएंट से ही छह हजार इकतालीस लोग संक्रमित हो चुके हैं और ज्यादातर मामले महाराष्ट्र और राजधानी दिल्ली से सामने आ रहे हैं। अमेरिका सहित दुनिया भर के देशों में ही इस समय कोविड 19 के मामले काफी तेजी से बढ़ रहे हैं और इस समय ही कोविड के मामले पिछले साल अस्पताल में भर्ती हुए अमेरिकियों की संख्या को भी पार कर गए हैं। अमेरिकी स्वास्थ्य मानव सेवा विभाग के आंकड़ों के अनुसार कहा जा रहा है कि रविवार तक वायरस से ही पीड़ित एक लाख बयालीस हजार को देश भर में ही अस्पताल में भर्ती कराया गया था और साल चौदह जनवरी को ही रिपोर्ट किए गए एक लाख बयालीस हजार तीन सौ पंद्रह के ही एक दिवसीय मामलों की संख्या से बहुत ज्यादा है। वहीं अस्पतालों में भर्ती होने का सात दिन का औसत एक लाख बत्तीस हजार छियासी था, था ये भी कहा जा रहा है और ये भी जानकारी सामने आई है कि जो दो सप्ताह पहले की तुलना में ही तिरासी प्रतिशत की वृद्धि है। वहीं साउथ अफ्रीका में कोविड केसों पर भी डब्ल्यू एच ओ ने टिप्पणी करते हुए कहा है कि महाद्वीप पर महामारी शुरू होने के बाद से इस समय वहां पर केसों की संख्या में काफी कमी आई है। आंकड़ों के मुताबिक जहां अफ्रीका में कोविड के कुल मामले दस दशमलव दो मिलियन से अधिक हो गए हैं, वहीं संक्रमण के दर्ज मामलों का पता चलता है। साप्ताहिक संख्या की पिछले सप्ताह की तुलना में ही नौ जनवरी तक सात दिनों तक में मौजूद रही और अफ्रीका में भी डब्ल्यू एच ओ के क्षेत्रीय निर्देशक मात्शिदिसो मोइते ने भी बताया है कि शुरुआती संकेत बताते हैं कि अफ्रीका की चौथी लहर तेज और संक्षिप्त है और लेकिन ये अस्थिर नहीं है। गौरतलब है कि दक्षिण अफ्रीका में ही महामारी की लहर के दौरान संक्रमण के मामलों में भारी वृद्धि देखी गई थी, लेकिन पिछले एक हफ्ते में ही संक्रमण के मामलों में 14% की गिरावट दर्ज की गई है। और दक्षिण अफ्रीका जहां पहली बार ओमिक्रॉन पाए जाने की सूचना मिली थी, वहीं साप्ताहिक संक्रमण में 9% की गिरावट देखी गई है। उत्तर प्रदेश में कोरोना के एक्टिव केस अब पचासी हजार के पार पहुंच चुके हैं। आपको बता दें कि प्रदेश में ही अब हर जिले में कोरोना ने अपने पैर पसार लिए हैं। इस बीच ही गौतम बुद्ध नगर जिला, जो बीते कई दिनों से ही कोरोना के मामलों में सबसे आगे चल रहा था, उसकी जगह राजधानी लखनऊ में ही सबसे ज्यादा कोरोना के मामले सामने आए हैं। गौतम बुद्ध नगर में ही कोरोना से पहली मौत भी हुई है। आपको बता दें कि गौतम बुद्ध में ही, और ये भी कहा जा रहा है कि मामले सबसे ज्यादा वहीं से आ रहे हैं, लेकिन अब तक किसी भी मरीज की कोरोना से मौत नहीं हुई थी। प्रदेश में ही बीते कई दिनों से जहां गौतम बुद्ध नगर कोरोना के नए मामले और एक्टिव केस में ही सबसे आगे चल रहा था, वहीं अब राजधानी लखनऊ रिकॉर्ड तोड़ने पर ही पहले नंबर पर आ चुका है। बात चाहे एक्टिव केस की हो या नए मामलों की हो, राजधानी लखनऊ में ही सबसे ज्यादा मामले सामने आने लगे हैं। बीते 24 घंटे में लखनऊ में ही 2209 मामले सामने आए हैं और वहीं दो सौ उनतीस लोग स्वस्थ भी हुए हैं। एक्टिव केस की अगर बात की जाए तो बारह हजार एक सौ पचानवे तक पहुंच गया है। दूसरे नंबर पर ही गाजियाबाद में ही आ चुका है और जिले में ही 24 घंटे में कोरोना के एक हजार आठ सौ सत्तासी नए मामले सामने आए हैं और तीन सौ पचानवे लोगों की स्वस्थ हैं और फिलहाल दस हजार छह सौ अट्ठासी एक्टिव मामले हैं। तीसरे नंबर पर गौतम बुद्ध नगर, जहां कोरोना के 1817 नए मामले सामने आए हैं और इस दौरान 624 लोग स्वस्थ हुए हैं। एक मरीज की मौत भी हुई है और एक्टिव केस अब ग्यारह हजार चार सौ इक्यानवे हो गए हैं। और चौथे नंबर पर मेरठ, जहां 1203 नए मामले सामने आए हैं और दो सौ तिरालीस लोग स्वस्थ हुए हैं और दो लोगों की मौत भी हो गई है। जिले में अब तक 7,624 सक्रिय मामले हैं। राजस्थान में कोरोना वायरस का संक्रमण लगातार बढ़ता जा रहा है। राज्य में शुक्रवार को ही कोरोना संक्रमण के 10,307 नए मामले सामने आए हैं, जबकि संक्रमण से ही तीन मरीजों की मौत भी हो गई है। वहीं चिकित्सा और स्वास्थ्य विभाग के अनुसार शुक्रवार शाम तक राज्य में ही कोरोना वायरस के कई मामले सामने आ चुके हैं और नए संक्रमितों में राजधानी जयपुर में ही दो हजार पाँच सौ उनचास और अलवर में ही एक हजार सत्ताईस और जोधपुर में आठ सौ एक, उदयपुर में सात सौ पैंतीस और बीकानेर में भी छह सौ पंद्रह और भरतपुर में पाँच सौ छिहत्तर, हनुमानगढ़ में तीन सौ अट्ठासी मरीज शामिल हैं। स्वास्थ्य विभाग के आंकड़ों के अनुसार कहा जा रहा है कि शुक्रवार को ही तीन हजार छियानवे लोग संक्रमण से मुक्त हो गए हैं और इस समय ही बावन हजार सात सौ तिहत्तर कोरोना वायरस संक्रमित मरीजों का इलाज चल रहा है। विभाग के मुताबिक शुक्रवार को ही इस संक्रमण से तीन लोगों की मौत भी हो गई है, जिसके बाद राज्य में इस घातक संक्रमण से अब कुल आठ हजार नौ सौ इक्यानवे लोगों की मौत हो चुकी है। कोरोना के बढ़ते मामलों को देखते हुए राजस्थान सरकार ने नागरिकों की रोग प्रतिरोधक क्षमता की जांच के लिए ही सीरो सर्वेक्षण कराया है। इस सर्वेक्षण के बारे में मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने बताया कि राजस्थान में ही सीरो सर्वेक्षण के दौरान ही नब्बे फीसदी लोगों में ही एंटीबॉडी पाई गई है और उन्होंने अपने बयान में आगे ये भी कहा कि मुझे ये बताते हुए संतोष हो रहा है कि राजस्थान में सीरो सर्विलांस करवाया गया है, जिसमें नब्बे फीसदी लोगों में एंटीबॉडी पाई गई है। उत्तराखंड में कोरोना संक्रमण लगातार बढ़ रहा है और शुक्रवार को ही राज्य में बत्तीस सौ नए मामले सामने आए हैं। अब तक कुल अगर मामलों की बात की जाए तो सात हजार चार सौ अठतीस मरीजों की मौत भी हो चुकी है। पिछले 24 घंटे में ही छह सौ छिहत्तर मरीज स्वस्थ हुए हैं। इन्हें मिलाकर ही तीन लाख छत्तीस हजार तीन सौ तिरपन मरीजों का संक्रमण से ही मात दी गई है, ये भी जानकारी सामने आई है। वहीं वर्तमान में भी आपको बता दें कि एक लाख तेईस हजार उनचास सक्रिय मरीजों का इलाज चल रहा है और प्रदेश की रिकवरी दर की अगर बात की जाए तो वो बयानवे दशमलव पचपन प्रतिशत है और सैंपल जांच के आधार पर ही संक्रमण दर ग्यारह दशमलव अड़तालीस प्रतिशत पहुंच गई है। आपको बता दें कि देहरादून जिले में भी एक हजार तीस संक्रमित मरीज मिले हैं और नैनीताल में भी चार सौ चौरानवे, हरिद्वार में पाँच सौ तिरालीस और उधम सिंह नगर की बात की जाए तो चार सौ उनतीस, चंपावत में छियालीस, पौड़ी में एक सौ इकतीस, अल्मोड़ा में ही एक सौ पैंसठ और टिहरी में एक सौ बारह, पिथौरागढ़ में अट्ठावन, बागेश्वर में अठतीस, चमोली में अगर बात की जाए तो चालीस और रुद्रप्रयाग में भी बावन और इसके साथ ही आपको बता दें कि उत्तरकाशी जिले में बासठ संक्रमित मिले हैं। वहीं पौड़ी जिले के ही राजकीय मेडिकल कॉलेज श्रीनगर के ही कोविड अस्पताल में संक्रमित सत्तर वर्षीय वृद्ध की मृत्यु भी हो गई है। वो टिहरी जिले के ही रहने वाले थे और तेरह जनवरी की देर रात उनकी मौत हुई है और एक बुजुर्ग को ही बारह जनवरी की देर रात अस्पताल में भर्ती करवाया गया है।
बिहार में कोरोना संक्रमण का कहर लगातार जारी है। रोजाना सैकड़ों नए लोग कोरोना की चपेट में आ रहे हैं। खासकर पटना में ही कोरोना वायरस बड़ी तेजी से पांव पसार रहा है और स्वास्थ्य विभाग की ओर से मिली जानकारी के अनुसार 24 घंटे में ही पटना में 2000 से ज्यादा नए मामले सामने आए हैं। और विभाग के प्रधान सचिव ने कहा है कि पटना में संक्रमण के फैलने की रफ्तार 21.8 प्रतिशत है और जबकि सहरसा में ही चार दशमलव अस्सी, मुजफ्फरपुर में ही चार दशमलव तिहत्तर और जहानाबाद में भी दो दशमलव तिरालीस प्रतिशत है। आपको बता दें कि प्रधान सचिव ने यह भी कहा है कि पटना में ही कोरोना तेजी से फैल रहा है, लेकिन इस संबंध में ही कुछ भी कहना अभी बहुत जल्दी होगा। पटना में ही आपको बता दें कि 10 जनवरी को पटना में 2500 से ज्यादा मरीज मिले थे और 11 को ही 2202 और 12 को 2017, लेकिन 13 जनवरी से ही फिर मामले बढ़ रहे हैं। हालाँकि मरीजों की संख्या में कोई अलार्मिंग जंप नहीं है, लेकिन वायरस अब क्या परिस्थिति को हो जाए इसका कुछ कहना मुश्किल है। और गुरुवार को ही पीएम मोदी की बैठक में जो सभी राज्यों का स्टेटस दिखाया गया उससे ये क्लियर है कि सभी जगह संक्रमण तेजी से फैल रहा है, ओमिक्रॉन के ज्यादा केस हैं। कोरोना की तीसरी लहर ने दुनिया को अपनी चपेट में ले लिया है। नए वेरिएंट ओमिक्रॉन के संक्रमण के मामले देश के साथ साथ प्रदेश में भी तेजी से बढ़ रहे हैं। संक्रमण की दर भले ही तेज हुई है, लेकिन फिलहाल परिस्थितियाँ राहत वाली नजर आती है। राहत वाली बात यह है कि इस वायरस का संक्रमण फेफड़ों का ही असर नहीं डाल रहा, बल्कि जैसा कि दूसरे फेज में हुआ था, यही वजह है कि कोरोना की दूसरी लहर की तुलना में भी इस बार कोरोना हॉटस्पॉट इंदौर से सिटी स्कैन कर परसेंट भी नहीं हो रहा। साथ ही आपको बता दें कि मृत्यु दर में भी कमी आई है और इम्यूनिटी बढ़ने के कारण भी डेथ रेट में घटकर जीरो दशमलव एक प्रतिशत रह गया है। कोरोना की दूसरी लहर में कोरोना संक्रमण की भीषण त्रासदी के दौरान ही जहाँ सिटी स्कैन के बिना संक्रमण का पता लगाना मुश्किल था, वहीं अब अधिकांश संक्रमित मरीजों को सिटी स्कैन की जरूरत तक नहीं पड़ रही। देश में ही कोरोना का हॉटस्पॉट रहे इंदौर में ही शहर की 10 प्रमुख सिटी स्कैन सेंटरों पर कोरोना के एक परसेंट मरीजों को भी लंग स्कैन या फिर कोरोना की पुष्टि के लिए सिटी स्कैन की जरूरत नहीं पड़ रही। एक्सपर्ट का मानना है कि वायरस गले के नीचे पहुंचकर संक्रमण नहीं फैला रहा, लिहाजा फेफड़ों अथवा अन्य अंगों तक ओमिक्रॉन का संक्रमण नहीं पहुँच पा रहा, जो राहत पहुँचाने वाली खबर है।
रायगढ़ में कोरोना विस्फोट एक ही दिन में 940 नए मामले सामने आने लगे हैं। आपको बता दें कि जिले में ही दिन में ही 2520 लोगों ने कराया था टेस्ट, कोरोना जांच करवाई थी उन्होंने, जिसमें सामने आई पॉजिटिविटी मरीजों की संख्या लगातार बढ़ी है और इसी के साथ ही एक्टिव मरीजों की संख्या पहुंच चुकी है तीन हजार सात सौ उनचासी के पार ही पहुंच चुकी है। आपको बता दें कि छत्तीसगढ़ में ही कोरोना का कहर फिलहाल जारी है और शुक्रवार को ही प्रदेश में छह हजार एक सौ तिरपन नए मामले सामने आए थे और जिसमें रायपुर में ही सबसे ज्यादा एक हजार आठ सौ उनचास संक्रमितों की पुष्टि हुई है। वहीं कोरोना से प्रदेश में ही पांच लोगों की जान भी चली गई है। छत्तीसगढ़ में अब एक्टिव मरीजों की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है और जो तीस हजार आठ सौ बासठ हो गई है। और रायपुर, बिलासपुर और रायगढ़, कोरबा, दुर्गा, जांजगीर चांपा और जगन्नाथ में भी लगातार केस बढ़ते ही जा रहे हैं और इस जिले में ही नाइट कर्फ्यू का भी असर नहीं दिख रहा है। प्रदेश में किसी भी जिले में 20 से कम मरीज नहीं मिले हैं। शुक्रवार को भी साठ हजार दो सौ सत्तावन लोगों की जांच जांच की गई थी, जिसमें से प्रदेश में ही पॉजिटिविटी दर जो है नौ दशमलव इक्यावन प्रतिशत से बढ़कर दस दशमलव इक्कीस प्रतिशत पहुंच गई है। कोरोना संक्रमण से रायपुर में ही एक और दुर्ग में एक और धमतरी में भी एक, कोरबा में एक, जांजगीर चांपा में एक की मौत हो गई है। हॉस्पिटल से एक सौ इक्यानवे लोग डिस्चार्ज हुए हैं। वहीं तीन हजार आठ सौ छियासी लोगों की होम आइसोलेशन कर दिया गया है। संक्रमितों की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है, जो चिंता की विषय बनी हुई है। और इधर सीएम भूपेश बघेल ने भी प्रदेशवासियों से कहा है कि कोरोना से बचाव के लिए जारी गाइडलाइन का पालन करें और सावधानी बरतें। यूपी के बरेली में ही धर्म परिवर्तन कर जिन्नत से ज्योति बनी युवती ने ही हिंदू लड़के से विवाह कर लिया। उसने अग्नि को साक्षी मानकर सात फेरे लिए तो पति ने उसकी मांग भरी, मंगलसूत्र पहनाया और जिंदगी भर साथ निभाने का वादा किया। वहीं ज्योति ने ही अपने परिवार वालों से जान का खतरा बताते हुए वीडियो वायरल कर सुरक्षा की गुहार लगाई है। अग्नि को साक्षी मानकर सात फेरे लेकर जिन्नत अब धर्म परिवर्तन कर ज्योति बन गई है। ज्योति को हिंदू धर्म बहुत अच्छा लगता है और इसलिए उसने अपनी मर्जी से ही बिना किसी दबाव के धर्म परिवर्तन कर लिया और अपना नाम जीनत की जगह ज्योति शर्मा रख दिया। और ज्योति कैट के ही गरीबपुरा गांव की निवासी है और अपने ही पड़ोस में रहने वाले सचिन शर्मा से वो बचपन से मोहब्बत करती थी। दोनों ने अपने परिवार वालों को अपनी प्रेम कहानी बताई, लेकिन दोनों का धर्म अलग होने की वजह से परिवार वालों ने शादी से इनकार कर दिया। ज्योति सचिन के साथ बहुत खुश है, लेकिन उसकी खुशी परिवार वालों को अच्छी नहीं लग रही। वे नहीं चाहते कि सचिन और ज्योति एक साथ रहे। जिनत उर्फ ज्योति के परिवार वालों ने ही सचिन के खिलाफ कैंट थाने में उसके अपहरण का मामला दर्ज करवा दिया है और वहीं पुलिस ने लड़की को बरामद कर लिया है और अब पुलिस उसका मेडिकल करवाकर कोर्ट में बयान करवाएगी। सचिन का कहना है कि वो ज्योति को बहुत खुश रखेगा और हमेशा उसका साथ देगा। ज्योति और सचिन का विवाह कराने वाले पंडित के के शंकर धार का कहना है कि इन दोनों की जान को खतरा है। उन्होंने दोनों की शादी करवा दी है और दोनों एक साथ रहना चाहते हैं। लड़की ने अपनी मर्जी से हिंदू धर्म अपनाया है। एसएसपी रोहित सिंह सजवाड़ का कहना है कि जीनत पुलिस कस्टडी में है और अब पुलिस उसे कोर्ट में उसके बयान करवाएगी और सब कुछ उसके बयान पर ही निर्भर करेगा।